Friends, welcome to my channel. आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं adrak ka achar, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। ये देखिए अदरक का अचार कितना हेल्दी होता है ये तो बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी ये बात है कि जो नॉर्मल हम अचार खाते हैं तो उनको हम बहुत सारे नुकसान भी होते हैं, लेकिन ये इकलौता ऐसा अचार है जो बहुत ही ज़्यादा एंटीसेप्टिक होता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है और इसको झटपट बनाकर झटपट हम खा सकते हैं। और ये देखिए अब इसको हम बनाना शुरू करने वाले ही हैं। इसको हमने अच्छी तरह से धोकर छील लेना है। उसके बाद हमने इसको इस तरह से चाहे काट लें, दो ऑप्शन आपके पास। मैंने थोड़ा सा इस तरह से काट दिया, लेकिन मैं इस तरह से काट नहीं रही हूँ मैं, क्योंकि इसका भी मैं आपको कमी बताऊँगी। अगर हम इस तरह से काटते हैं तो हमें क्या कमी होती है वो मैं अपनी आगे वीडियो में बताऊँगी। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो मैं इसको आपसे को ऑप्शनली मैं कट कर दिखाया कि इस तरह से भी आप इसको काट सकते हैं, लेकिन अब मैं दिखाऊंगी कि मैंने इसको किस तरह से काटा है। मैंने इसको इस तरह से काटा है। मैं इस तरह से बारीक काट कर, जैसे हम तड़के में डालते हैं ना, वैसे मैंने इसका कट किया है इस तरह से। इसको देखिए मैंने इसमें बारीक काटा है और इसका भी एक फ़ायदा होता है, वो भी मैं आपको आगे जाकर बताऊंगी कि लंबे काटने का क्या फ़ायदा होता है और छोटे काटने का क्या फ़ायदा होता है। तो चलिए ये देखिए अब हमने इस तो इस तरह से काट लिया है अच्छी तरह से, जैसे कि आपको दिखाई दे ही रहा है। ये देखिए हमने इसको इस तरह से बस कट करके रख लिया है। अब ये देखिए, लेकिन इसको एक बात याद रखनी है, कट करने के बाद इसको बिल्कुल भी हमने मॉइस्चर नहीं करना है, मीन्स जो इसको बिल्कुल भी पानी नहीं लगाना है, क्योंकि इसको हमने छीलने से पहले अच्छी तरह से धो लिया था। तो उसके बाद मैंने ये देखिए एक जार लिया है, मैंने प्लास्टिक का लिया है। आप इसकी जगह चाहे तो कांच का भी ले सकते हैं, लेकिन कांच और प्लास्टिक के अलावा आप कोई भी जार ना लें। ये देखिए अब इसमें मैं डाल रही हूँ अपना अदरक। ये मैंने अभी फेंकना नहीं है, इसीलिए मैं इसको इसी में ही डाल रही हूँ। लेकिन नॉर्मल हम जो अचार बना रहे हैं अपना, वो बारीक कटे हुए अदरक का बना रहे हैं। ये देखिए मैंने इसको इसमें डाल दिया है। ये देखिए सारा जितना भी अपना जाए, ये सबसे बड़ी बात है, ये ज़रूरी नहीं होता कि हमने इसको बहुत ज़्यादा ढेर सारा बनाना है, थोड़ा है तो थोड़ा भी बना लो, बल्कि थोड़ा बनाओगे ज़्यादा बेनिफिट रहता है कि हेल्दी रहता है कि हम फ्रेश फ्रेश खाते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से मैंने अब इसको डाल लिया। आप भी कोई भी कंटेनर में इसको डाल सकते हैं, सिर्फ प्लास्टिक और कांच के। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी, जितनी हमारी क्वांटिटी है ना उसके अकॉर्डिंग देखकर बिल्कुल हल्का सा नमक डालना है, लेकिन डालना ज़रूर है क्योंकि इसी से इसमें थोड़ा सा फ्लेवर आएगा ना नमक का। नेक्स्ट जो हम डालेंगे वो है हमारा क्या, अचार का मसाला, you know जो कि पहले ही ऑलरेडी हमारे पास है। अब आप सोचेंगे पहले ऑलरेडी, तो वो मैं आपको बता रही हूँ कि जो हमने अचार पहले डाला हुआ था उसका you know मसाला बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बच जाता है। मोस्टली ये नॉर्मली घरों में होता ही होता है कि अचार खा लेते हैं हम, मसाला बच जाता है लास्ट में। तो अब मैं अपने इस अचार में इसी का प्रयोग करूँगी, इसमें कोई मुझे एक्स्ट्रा चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मसाला हमारा सुपर डुपर है जो कि आम के अचार का है, वो मैं अब इसमें डाल रही हूँ। इसमें कोई एक्स्ट्रा घी या एक्स्ट्रा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ मैंने नमक का ही प्रयोग किया है क्योंकि नमक क्योंकि क्वांटिटी के अनुसार थोड़ा कम हो जाता है। तो अब इसमें मैं चाहे तो आप इसमें चार पाँच चम्मच भी डाल सकते हैं आम के अचार के। ये देखिए जो मसाला है उसका मैं डाल रही हूँ। ये देखिए मैंने इस पर डाल लिया है। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि जब हमारा मसाला है इसमें अच्छी तरह से रम जाए। तो ये देखिए इसमें हम चाहे तो और भी, इसमें हम और भी जो है आम के अचार का जो मसाला है डाल सकते हैं। ये देखिए बस इसको हमने अच्छी तरह से कोटिंग हो जानी चाहिए हमारे मसाले की। बस ये देखना, ये देखिए कितनी अच्छी कोटिंग हुई है। हमारा सारा मसाला जो है हमारे अदरक पे लग चुका है। ये देखिए अब चाहे तो आप इसको फ्रेश भी खा सकते हैं, चाहे आप इसको एक दिन बाद खाएंगे तो बिल्कुल ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अब देखिए रोटी के साथ मैं इसको खाकर देखने वाली हूँ। ये देखिए, ये देखिए अब मैं बता रही हूँ इसकी कमी क्या क्या होती है, वही बता रही हूँ ना। जो लंबे काटे होते हैं ना तो इसको हमने इस तरह से ये देखिए पहले तोड़ कर खाना होगा। सबसे बड़ी बात है ना, कहाँ हमारे स्मॉल पीसेस होते हैं तो उसको हम एज it फटाफट खा जाते हैं, लेकिन इसको हमें तोड़ना पड़ेगा। इसीलिए मैंने बारीक काट कर इसको मतलब बनाया था अचार कि इसको देखिए अब चाहे चाहे दो पीस खाओ, एक पीस खाओ, कितने भी पीस खाओ, हमें तोड़ने की आवश्यकता नहीं है। इसको हमने इसी तरह से बस एज it सीधा हमने खा लेना है। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी, क्योंकि ये अचार है ना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और इसको आप चाहे तो किसी भी सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ जैसे, या फिर किसी भी जैसे परांठा के साथ भी इसको इसी तरह से इसका प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि परांठे के साथ तो इसका टेस्ट सुबह सुबह बहुत ही ज़्यादा टेस्ट इसका ज़बरदस्त हो जाता है। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.